Hello everyone, how are you, welcome to senior science. आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं paddy pest. जो पैडी इंसेक्ट पेस्ट है उसको हम आज की वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम कुछ एक पेस्ट की बात कर चुके हैं, जैसे कि वीट पेस्ट की। वीट का जो पेस्ट था सिसामिया, उसको हमने कम्प्लीटली डिस्कस किया था। वीट पेस्ट एक ही पेस्ट ऐसा है जिसकी पूरी की पूरी life cycle पूछी जाती है, सिसामिया की। इसके अलावा जितने वीट पेस्ट मैंने नाम बताए उनके बारे में इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता। अब नेक्स्ट में इंसेक्ट पेस्ट ऑफ पैडी, जिसके अंदर जो आ, सबसे पहले पैडी और राइस भी बोला जाता है इसको। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो राइस की गंदी बग के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसकी पूरी की पूरी life cycle पूछी जाती है। मतलब इसके बारे में हमें पूरा का पूरा डिटेल्ड पढ़ना होगा। अब सबसे पहले जो राइस है इसका जो कॉमन नेम है वो गंदी बग हो जाएगा या फिर Leptocorisa varocornis, ठीक है, Leptocorisa varocornis. या याद रखने के लिए आप ट्रिक याद रख सकते हो, वेरिकॉर्निस को लपेटो, ठीक है, वेरिकॉर्निस को लपेटो। अब Leptocorisa varocornis जो कि इसका जूलॉजिकल नेम है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें इसकी life cycle पढ़नी होगी। जैसा कि इसका नाम गंदी बग क्यों है, why Leptocorisa varicornis is known as ghundi bug, इसको गंदी बग क्यों बोला जाता है, इसके पीछे भी एक रीज़न है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। देन राइस ग्रास हॉपर है, इसके बाद स्टेम बोरर है, इनके बारे में बहुत ही कम पूछा जाता है, या तो इनके नेम पूछ लिए जाते हैं, कॉमन नेम पूछ लिए जाते हैं, या फिर सिस्टमेटिक पोजीशन पूछ ली जाती है। इसके अलावा अगर माइन्यूट सा कहीं पूछा जाता है तो how can we control them, इनके बारे में ये पूछ लिया जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं Leptocorisa varocornis की लाइफ Ghundhi bug की life cycle की हम बात करते हैं।
तो राइस
यहाँ से जो राइस गंदी बग है इसका नाम हमने देख लिया था Leptocorisa varocornis. सिस्टमेटिक पोजीशन की बात करें तो सबसे पहले क्लास आती है इसकी इंसेक्टा, ऑर्डर हेमीपेट्रा, फैमिली कोरिडे। तो इसके अलावा इसका डिस्ट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलता है वाइडली इन ऑल इंडिया के अंदर, पूरे के पूरे इंडिया के अंदर ये डिस्ट्रीब्यूटेड है। नाउ इसके जो फूड प्लांट्स हैं मेनली ये फीड करता है, वैसे तो राइस ही रहेगा इसका फूड प्लांट, राइस के अलावा इसके मिलेट, ज्वार, मेज, बाजरा, ये भी क्या रहेंगे इसके फूड प्लांट ही रहे। जनरल अपीयरेंस की बात करें, ये किस तरीके का दिखाई देता है या कैसा है, जनरल अपीयरेंस के अंदर आ जाएगा। जो अडल्ट इंसेक्ट है अबाउट 20 mm लॉन्ग है, 20 mm का लॉन्ग है ये, लेंथ होगी इसकी, एंड लाइट ब्राउन कलर का मिलेगा, ठीक है, स्ट्रॉ कलर बोल देते हैं जिसको। It has long slender leg, इसकी लंबी लंबी टांगे होती हैं, एंड फोर ज्वाइंटेड एंटीना, इसकी चार ज्वाइंटेड एंटीना मिलते हैं। डायग्राम के अंदर देखेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ से। तो जो निम्फ है वो स्मॉल होगा अडल्ट से, निम्फ स्मॉलर होगा अडल्ट से एंड इसके अलावा स्लाइटली ग्रीन इन कलर। ये जो निम्फ है ये कलर के अंदर ग्रीन देखने को मिलता है, जब जैसे जैसे ये बड़ा होता जाता है इसका colour brown colour, light brown colour हो जाता है, ठीक है। निम्फ पहले ग्रीन कलर का देखने को मिलता है और फिर धीरे धीरे ये लाइट ब्राउन कलर का हो जाता है। देन इसकी हैबिट की बात करेंगे। हैबिट के अंदर देखो इंसेक्ट है, एक्टिव होगा during morning and evening hours के अंदर ही, ठीक है। ये इतने भी इंसेक्ट हमने अभी तक इससे पहले जितने भी इंसेक्ट इससे पहले हमने पढ़े हैं वो सारे के सारे लगभग नॉक्टर्नल इंसेक्ट पढ़े। नॉक्टर्नल का मीन है कि नाइट टाइम के अंदर एक्टिव होना। ये सिर्फ इवनिंग और मॉर्निंग टाइम के अंदर ही एक्टिव होता है। ये इंसेक्ट है एमिट करता है एक स्ट्रॉन्ग अनप्लीजेंट स्मेल। यहाँ से देखो ये लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। एक अनप्लीजेंट स्मेल ये छोड़ता है फ्रॉम, uh, the thoracic gland. इसकी जो थोरेसिस ग्लैंड है वहाँ से एक अनप्लीजेंट सी स्मेल आती है। उस अनप्लीजेंट स्मेल के कारण इसको क्या बोल दिया जाता है, गंदी बग, ठीक है। और जो इसका रिप्रोडक्शन आवर रहेगा या रिप्रोडक्शन टाइम रहेगा वो जुलाई से नवंबर तक रहेगा और इसके बाद ये हाइबरनेट कर जाते हैं दिसंबर से फरवरी तक। तो ये इसके अंदर हमने देखा कि इसकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, अ, गंदी बग की, इसको गंदी बग क्यों बोला जाता है, हम इसको गंदी बग क्यों बोलते हैं। इसको गंदी बग इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसकी जो थोरेसिस कैविटी के अंदर ग्लैंड होती है वो एक अनप्लीजेंट सी स्मेल छोड़ती है राइस के ऊपर ही, और जिसके कारण बहुत अनप्लीजेंट स्मेल के कारण इसको गंदी बग ही, अ, नाम दे दिया गया है। रिप्रोडक्शन अगर देखें जुलाई से नवंबर तक इसका रिप्रोडक्शन पीरियड रहेगा और इसके अलावा ये हाइबरनेट भी कर जाता है दिसंबर से। इसकी life cycle की बात करें तो यहाँ से जो इसकी एंटायर life cycle है वो लगभग कंप्लीट हो जाती है फोर टू फाइव वीक के अंदर एंड इसी दौरान ये फाइव ब्रूड दे देता है एक सीज़न के अंदर, मतलब एक सीज़न में इसकी फाइव life cycle देखने को मिलेगी, ठीक है। द पेस्ट, सबसे पहले जो पेस्ट है मेक करता है first appearance with the, uh, first appearance with the onset of monsoon rain. Monsoon rain के ऑनसेट पे ही ये देखने को मिलता है, वहीं से इसकी ब्रीडिंग स्टार्ट होती है। जैसा कि मैंने बताया नवंबर के अंदर इसकी ब्रीडिंग स्टार्ट हो जाती है और दिसंबर से फरवरी तक ये छुपे हुए रहते हैं। And on, uh, grasses other wild host on the field, field के अंदर ये देखने को मिलते हैं, वहाँ पे ये, अ, रिजनरेट कर जाते हैं, मतलब एग से बाहर आते हुए फील होते हैं मानसून सीजन के अंदर। फर्स्टली जो एग है इसकी फर्स्ट स्टेज है, फीमेल एग को ले करती है, ट्वेंटी टू थर्टी एग है एक जगह पे देगी ली-, अ, लीफ के ऊपर। थ्री रोज के अंदर हो सकते हैं, फाइव से ट्वेंटी का एक रो बन सकता है। फ्लैट होंगे एग, एग का जो नेचर होगा फ्लैट होंगे।
एग ब्लैक कलर के होंगे, यहाँ से देखो eggs are black oval flat concave margin के होंगे, about 1 M M in length, length के अंदर छोटे से 1 एम एम के होंगे। अब इसके अलावा जब ये हाइबरनेशन, सॉरी, हाइबरनेशन करता है दिसंबर से लगभग फरवरी तक, अब उसके दौरान ही जो एग है हाइबरनेशन के बाद जैसे ही हमें ये देखने को मिलता है एग से बाहर आता है, हाइबरनेशन का मीनिंग यहाँ पे यही है। अब इसके अंदर क्या हो रहा है, जो एग है एग के अंदर से ये बाहर आते हैं एक निम्फ की फॉर्म के अंदर, जिस, जिसके अंदर इनको टाइम लगता है 8 से 10 दिन का, ठीक है, 8 टू 10 डेज का टाइम लगेगा जिसके अंदर ये बाहर आते हैं in the form of nymph. Nymph की फॉर्म के अंदर बाहर आए। अब जो निम्फ है एग हैच आउट हो गया, ठीक है, हैचिंग के बाद ये 8 से 10 दिन लिया हैचिंग के अंदर, यंग निम्फ के अंदर बाहर आते हैं which are pale green in colour, जैसा कि हमने देखा था निम्फ का कलर पेल ग्रीन होता है और नीचे ब्राउनिश लाइट ब्राउन हो जाता है, ठीक है, अडल्ट का colour. Small slender long legs होती हैं इनकी and devoid wing, devoid wing मतलब विंग इसके अंदर, अ, अब्सेंस ही होती है विंग्स की, होते नहीं हैं। The nymph grow into adult 15 to 80 days, 15 to 80 days तो लगते ही हैं, बट इसके दौरान ये 5 मोल्टिंग भी कर लेता है। 5 मोल्टिंग मतलब अपने ऊपर से स्किन को उतारता रहता है, 5 टाइम करता है ऐसा, और ये अडल्ट के अंदर चेंज हो जाता है। अब जो अडल्ट है कैसे कलर का है, ब्राउन, लाइट ब्राउन कलर का है। निम्फ होगा वो डेवलप कर जाएगा अडल्ट के अंदर, विंग आ जाएंगे इसके अंदर, और जो विंग होंगे वो इसकी हेल्प करेंगे ज़्यादा एक्टिव होने के अंदर। जितना ये निम्फ एक्टिव नहीं था इतना अडल्ट एक्टिव मिलता है, और एक्टिव भी कब मिलेगा, मॉर्निंग एंड इवनिंग आवर्स के दौरान। एंड इसका जो लाइफ स्पान है वो हमें देखने को मिलेगा अबाउट 30 टू 35 डेज का। ये थी एक अडल्ट की कहानी। अब ये डैमेज कैसे करता है और इसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर हम विचार करते हैं।
और किस तरीके से डैमेज करती है। जैसे कि मेन डैमेज है वो तो कोज होंगे, जैसे कि निम्फ है या इसकी दूसरी स्टेज है अडल्ट, दोनों स्टेजें इसकी जो डैमेज कोज करेंगी ये क्या काम करती हैं, both stages, uh, suck milky sap from the cell, cell से मिल्की सैप को क्या करेंगी ये सक कर लेंगी, और जो ग्रेन्स है वो क्या कर जाएंगे, श्रीवल्स मतलब श्रिंक कर जाएंगे, और वाइट कलर के जो ईयर्स हैं वो टर्न हो जाएंगे वहाँ पे, वाइट वाइट कलर के ईयर्स मतलब यूँ गोल गोल राउंड राउंड से, अ, टर्न हो जाते हैं सीड, जिसको हम बोलते हैं वाइट कलर के अंदर चेंज हो जाना। जो डैमेज ग्रेन है वो क्या मार्क्ड हो जाएंगे ब्लैक पैचेस के कारण, क्योंकि उनके ऊपर क्या आ जाती है, फंगस आ जाती है, फंगस उनके ऊपर ग्रो हो जाती है, और लगभग जो क्रॉप है वो 40% डैमेज हो जाती है इस, अ, इसके कारण।
तो ये क्रॉप का लगभग 40 से 60 परसेंट तक हम बोल सकते हैं कि डैमेज कर सकते हैं। अगर हैवी हो जाए तो लगभग सारी की सारी क्रॉप है वो डैमेज हो सकती है, क्योंकि हैवी होने के कारण जब क्रॉप को हार्वेस्ट किया जाता है तो उसके दौरान हार्वेस्टेड क्रॉप के अंदर भी आ जाते हैं। कंट्रोल कैसे किया जा सकता है इनको? कंट्रोल करने के कुछ एक मेथड रहेंगे, जैसे कि पैडी है, ग्रोविंग की जा रही है किसी एरिया के अंदर, तो उसके अंदर वाइल्ड ग्रास नहीं होना चाहिए, सराउंडिंग में वाइल्ड ग्रास नहीं हो तो बहुत अच्छी बात है। Such variety of rice should be sown in which seeds are come out later, जिसके अंदर सीड बहुत देरी से आए, एट द लास्ट स्टेज के अंदर सीड ग्रो होना स्टार्ट हो, उसमें सेफ रहेगा, उसके अंदर जो राइस है वो बच जाएगा। Insect should be caught by light trap, insect को लाइट ट्रैप से पकड़ सकते हैं, ये हो सकता है। या फिर डस्ट की जा सकती है, बी एच सी इसके अंदर zero point two five percent और फाइव परसेंट इसके अंदर मेलाथियन डाली जा सकती है। जो लीव्स हैं जिनके ऊपर एग दिए गए हैं उनको क्लिप्ड ऑफ करके जला या बर्न किया जा सकता है, जलाया जा सकता है। इन मेथड से हम जो Leptocorisa varocornis है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कुछ मेथड रहेंगे इसको कंट्रोल करने के, और पूरी की पूरी Life cycle है डिटेल में मैंने आपको जो बताई है यही इसकी Life cycle रहेगी। इसमें से कुछ एक क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे कि Life cycle के ऊपर है या इंक्यूबेशन पीरियड है इसका कितना रहेगा, इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं।